Hello everyone, स्वागत है आपका हमारे प्यारे से चैनल बहन्स पढ़ाई में। आज हम करेंगे अपना दसवीं का चैप्टर diary ka ek panna. इसमें क्या होता है भाई, लेखक को ना डायरी लिखने का बहुत शौक होता है, मतलब जो भी उनकी लाइफ में डेली बेसिस पर होता है वो अपना डायरी में लिख देते हैं, पर्सनल डायरी में। सो, एक डेट थी छब्बीस जनवरी 1931, उस दिन उन्होंने अपनी डायरी में क्या लिखा था उसके ऊपर ये चैप्टर है जो कि आज हमें पढ़ना है, ठीक है। अच्छा, तो अब हम इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले दो चीज़ें। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके डीएम कर सकते हो, और ये नोट्स चाहिए तो मैंने टेलीग्राम पे ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, आप फ्री में डाउनलोड कर लेना। दोनों इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। सो अब स्टार्ट करते हैं अपने इस पार्ट को, diary ka ek panna, है ना। सो ये जो पार्ट है इसके लेखक का नाम है सीताराम सक्सेरिया। क्या नाम है? सीताराम सक्सेरिया। और उन्हें आज़ादी के बारे में बहुत रुचि रहती थी, आज़ादी के बारे में बहुत इच्छा रहती थी, और वो जो है महान इंसानों में से एक थे। तो दिन प्रतिदिन उनकी लाइफ में जो भी वो देखते थे, सुनते थे, महसूस करते थे, वो अपनी एक पर्सनल डायरी में लिख देते थे कि आज ये हुआ, आज ये हुआ, इस तरीके से। सो ये जो पार्ट है उनकी डायरी का एक हिस्सा है, ठीक है। उन्होंने 26 जनवरी 1931 में डायरी लिखी थी, उस दिन जो भी लिखा था उसके ऊपर ये पार्ट लिखा गया है, ठीक है। सो लेखक कहते हैं कि 26 जनवरी 1931 का दिन हमेशा याद रखने वालों में से है, क्योंकि 26 जनवरी 1930 को पहली बार सारे हिंदुस्तान में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था, ठीक है। और जब अगला साल आया यानी कि 26 जनवरी 1931 को वो दोहराने वाला था, ठीक है, मतलब पूरे हिंदुस्तान में फिर से स्वतंत्रता दिवस जो है आने मनाया जाना वाला था, ठीक है। और उसके लिए बहुत सारी तैयारियां पहले से की जा चुकी थी, लेकिन क्योंकि ब्रिटिशर्स का राज तो चल ही रहा था, क्योंकि ब्रिटिशर्स से हमें छुटकारा कब मिला था 1947 में, लेकिन ये बात कब की है 1931 की, ठीक है। सिर्फ इस दिन को मनाने के लिए, प्रचार के लिए, मतलब प्रमोशन के लिए दो हजार रुपये खर्च किए हुए थे, और उस टाइम पे दो हजार रुपये तो आप लगा लो कितने ज्यादा बड़ी रकम होगी, है ना। सभी मकानों पर भारत का राष्ट्रीय झंडा फहरा रहा था और बहुत से मकान तो ऐसे सजाए गए थे जैसे सभी को स्वतंत्रता मिल गई हो, पर ऐसा हुआ नहीं था, है ना। कलकत्ते में लगभग सभी भागों में हर जगह पर झंडे लग गए थे। पुलिस अपनी, और जो पुलिस होती थी, जो ब्रिटिश वगैरह की जो पुलिस वगैरह होती थी, तो पुलिस अपनी पूरी ताकत के साथ पूरे शहर में पहरे लिए घूम रही थी। हर जगह पर उन्होंने निगरानी रखी हुई थी, पहरेदारी कर रहे थे वो, है ना, प्रदर्शन कर रहे थे कि तुम क्यों झंडे लगा रहे हो, तुम्हें स्वतंत्रता नहीं मिली है, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। ना जाने कितनी गाड़ियां शहर भर में घुमाई जा रही थी इस दिन, है ना। घुड़सवारों का भी प्रबंध किया गया था, ओके। तो स्मारक के नीचे, मतलब एक मॉन्यूमेंट होगा कलकत्ता में, वहां उसके नीचे शाम को सभा होने वाली थी, मतलब मीटिंग होने वाली थी। उस जगह को तो सुबह छह बजे से ही पुलिस ने बहुत बड़ी संख्या में आकर घेर लिया था कि यहाँ पर कोई सभा नहीं होने देनी है, इस तरीके से, ठीक है। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी कई जगह पर तो सुबह से ही झंडे फहरा दिए गए थे कि आज तो आजादी का दिवस मनेगा ही मनेगा, ठीक है। सो तारा सुंदरी पार्क में बड़ा बाजार कांग्रेस कमेटी के युद्ध मंत्री हरीश चंद्र सिंह झंडा फहराने के लिए पहुंचे। मतलब एक तारा सुंदरी पार्क था, वहां पे बड़ा बाजार लगना था, ठीक है। सो कांग्रेस कमेटी के जो युद्ध मंत्री थे, डिफेंस मिनिस्टर थे, जो कि हरीश चंद्र सिंह थे, वहां पे झंडा फहराने के लिए पहुंचे। कहाँ पे? तारा सुंदरी पार्क में। लेकिन वो अंदर ही नहीं जा सके। अब वो क्यों पार्क के अंदर नहीं जा सके ये देखो, वहां पर भी काफी मारपीट होने लग रही थी, मतलब उस जगह पर काफी मारपीट होने लग रही थी और दो चार आदमियों के तो सर भी फट गए थे, ठीक है। अब आगे देखो क्या होता है, मारवाड़ी बालिका विद्यालय, मतलब ये गर्ल्स स्कूल था, मारवाड़ी बालिका विद्यालय में लड़कियों ने अपने विद्यालय में झंडा फहराने का समारोह मनाया था, मतलब लड़कियों ने भी स्वतंत्रता मनाई, ठीक है। वहां पर जानकी देवी जो कि एक लेडी हैं और मदाल मदालसा बजाय, ये भी दूसरी लेडी का नाम है, और आदि स्वयं सेवी भी आए हुए थे। मतलब उस स्कूल में, मारवाड़ी बालिका स्कूल में जब लड़कियां जो है वो झंडा फहराने का समारोह मना रही थी, तब ये दो तीन लेडीज भी आई हुई थी, ठीक है। उन्होंने लड़कियों को समझाया कि हम क्यों झंडा फहरा रहे हैं, इसका क्या मतलब है, इस इस तरीके से, ठीक है। फिर अब दो तीन बज गए थे, दो तीन बजे पुलिस आई, आदमियों को पकड़कर ले गई, मतलब ब्रिटिश पुलिस आई, ठीक है, जिनमें मुख्य कार्यकर्ता पूर्णोदास और पुरुषोत्तम राय थे। मतलब जिन दो तीन इंसान, मतलब जब पुलिस आदमियों को पकड़ के ले गई तो उन आदमियों में मुख्य यानी कि मेन लीडर्स कौन कौन थे? पूर्णोदास और पुर, पुरुषोत्तम, ठीक है। सो अब सुभाष बाबू के जुलूस की पूरी जिम्मेदारी, अब सुभाष जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं वो भी जुलूस निकालने वाले थे, तो उनके जुलूस की पूरी जिम्मेदारी किसके ऊपर थी? पूर्णदास पर थी। अब उन्हें पुलिस ने पकड़ लिया था, ठीक है। परंतु वो पहले से ही अपना काम कर चुके थे। जो जुलूस निकालने का काम है ना, जो कि किसके हाथ में था? पूर्णोदास के हाथ में, वो पहले ही अपना काम कर चुके थे पुलिस के पकड़े जाने से पहले, ठीक है। स्त्रियां जो थी अपनी तैयारी में लगी हुई थी, अलग अलग जगहों से स्त्रियां भी अपना जुलूस निकालने पर लगी हुई थी, सभी जगह पहुंचने की कोशिश में लगी हुई थी। मतलब स्त्रियों ने भी, वुमेन ने भी एक्टिव पार्टिसिपेशन किया था, ठीक है। जब से स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए कानून तोड़ने वाला, अब आपको पता ही है, आपने नेशनलिज्म इन इंडिया वाले चैप्टर में भी पढ़ा है कि महात्मा गांधी ने कितने सारे मूवमेंट्स चालू करे थे, जैसे कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट्स चालू किया था कि अब तुम्हें ब्रिटिशर्स के सारे लॉज को तोड़ना है, किसी भी लॉज के साथ, लॉ के साथ कोऑपरेट नहीं करना है। तो यही लिखा हुआ है यहाँ पे कि जब स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए कानून तोड़ने का सिलसिला चालू हुआ, तब से आज 26 जनवरी 1931 तक इतनी बड़ी सभा ऐसे खुले मैदान में कभी नहीं हुई है। मतलब इतनी बड़ी सभा ब्रिटिश लोग तो कहाँ पर करने देंगे सभा, है ना, वो तो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल कर देंगे। लेकिन वो बताते हैं कि आज जो सभा होनी थी वो इतनी बड़ी सभा पहले कभी हुई नहीं थी, और ये सभा तो कह सकते हैं कि सबसे सबके लिए एक ओपन लड़ाई थी। और ये सभा में ये एक तरीके की लड़ाई थी जो कि उन्हें जीतनी थी, किनको, हिंदुस्तानियों को, ठीक है। एक और पुलिस कमिश्नर ने नोटिस निकाल दिया कि अमुक अमुक धारा, मतलब एक धारा थी एक आर्टिकल के अनुसार कोई भी कहीं भी किसी भी तरह की सभा नहीं कर सकते। तो ब्रिटिश को चिढ़ मची कि ऐसा लोग सभा कर रहे, तो उन्होंने तभी नोटिस निकाल लिया कि कहीं पर भी सभा नहीं हो सकती या फिर कहीं पर भी मीटिंग नहीं हो सकती। अगर किसी ने भी इस तरीके से की सभा में भाग लिया तो उसे दोषी समझा जाएगा और उसे जेल में बंद कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर वहां पर परिषद की ओर से, मतलब एक जगह परिषद की ओर से नोटिस निकाला गया कि ठीक चार बजकर चौबीस मिनट पर स्मारक यानी कि मॉन्यूमेंट के नीचे झंडा फहराया जाएगा और स्वतंत्रता की प्रतिज्ञा यानी कि प्लेज पढ़ी जाएगी, ठीक है। सभी लोगों को उपस्थित रहने के लिए कहा गया था, मतलब ये ऐसा निकाला था इंडियन गवर्नमेंट ने। ठीक चार बजकर दस मिनट पर सुभाष बाबू अपना जुलूस लेकर मैदान की ओर निकले। जब वे जब वे लोग मैदान के मोड़ पर पहुंचे तो पुलिस ने उनको रोकने के लिए लाठियां चलाना शुरू कर दिया और ठीक चार बजकर चौबीस मिनट पर जो सुभाष जी का जुलूस था वो आ गया स्मारक के नीचे और वहां पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लाठियां चलाना शुरू कर दिया उनको रोकने के लिए, ठीक है। बहुत से लोग घायल हो गए, सुभाष बाबू पर भी लाठियां पड़ी थी, लेकिन फिर भी सुभाष बाबू बहुत जोर से वंदे मातरम वंदे मातरम बोले जा रहे थे। इस तरह से उनकी इस तरह का माहौल, तो उस टाइम पे लेखक बताते हैं कि इस तरीके का माहौल था। और दूसरी तरफ स्मारक के नीचे जो मॉन्यूमेंट था उसके नीचे स्त्रियां जो है वो झंडा फहरा रही थी और स्वतंत्रता की प्लेज ले रही थी, यानी कि प्रतिज्ञा ले रही थी, जो कि डिसाइडेड था कि चार बज के चौबीस मिनट पे प्लेज ली जाएगी और झंडा फहराया जाएगा। तो वो काम स्त्रियां कर रही थी। स्त्रियां बहुत अधिक संख्या में आई हुई थी, मतलब एक्टिव पार्टिसिपेशन था वुमेन का भी, है ना। सुभाष बाबू को भी पकड़ लिया गया था और गाड़ी में बैठाकर लाल बाजार लॉकअप में भेज दिया गया था, मतलब जेल में बंद कर दिया था। कुछ देर बाद स्त्रियां वहां से जन समूह बनाकर आगे बढ़ने लगी, मतलब स्त्रियों का जुलूस था वो आगे बढ़ने लग गया था। उसके साथ बहुत सारी भीड़ इकट्ठी हो गई थी, मतलब सब जो ग्रुप में भीड़ के साथ इकट्ठा होने लग गए थे। तो पुलिस जो है वो बीच बीच में लाठियां चलाना शुरू कर देती थी और इस बार भीड़ ज्यादा हो गई थी तो आदमी भी बहुत ज्यादा जख्मी हो गए थे, ठीक है। धर्मतल्ले के मोड़ पर आते आते जुलूस टूट गया था, मतलब इतनी बड़ी जो गैदरिंग थी वो धीरे धीरे पीस पीस होते चले गए और जुलूस टूट गया। और लगभग पचास साठ स्त्रियों को, पचास साठ जो स्त्रियां हैं वो वहीं पर मोड़ पर बैठ गई थी, ठीक है। उन स्त्रियों को भी लाल बाजार के लॉकअप में भेज दिया गया था और भी कई आदमियों को गिरफ्तार कर लिया गया था। एक जो लेडी थी जो कि स्कूल में आई हुई थी, मदरसा को भी, मदरसा जो जानकी देवी और जमुना लाल बजाज की पुत्री थी, मतलब इनके मम्मी पापा का नाम बताया हुआ है मदालसा का, ठीक है, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया था। उसके बाद मालूम हुआ उन्हें थाने में भी मारा गया था, किनको, मदालसा को, ठीक है। सब मिलकर एक सौ पांच स्त्रियां जो है उनको गिरफ्तार किया गया था। बाद में रात नौ बजे सबको छोड़ दिया गया था, है ना।
कलकत्ता में इससे पहली बार इतनी सारी स्त्रियां कभी भी गिरफ्तार नहीं हुई थी, मतलब ये हिस्ट्री में पहली बार हो रहा था कि इतनी सारी लेडीज को गिरफ्तार किया गया है ना। डॉक्टर दास गुप्ता उनकी देखरेख कर रहे थे और उनकी फोटो खिंचवा रहे थे। उस समय तो 67 आदमी वहां पे थे, कहाँ पर, डॉक्टर के पास, और धीरे धीरे 103 तक आ गए थे। मतलब इतनी ज्यादा नाजुक हालत हो गई थी जिनको लॉकअप में बंद किया गया था। इतना सब कुछ पहले कभी नहीं हुआ, लोगों को ऐसा प्रचंड रूप पहले देखने को नहीं मिला कि ऐसे ऐसे लोगों का रूप भी हो सकता है। सो बंगाल या फिर कोलकाता के नाम पर कलंक था कि ये स्वतंत्रता में कोई भी इनका रोल नहीं है, लेकिन आज ये कलंक यानी कि 26 जनवरी 1931 को ये कलंक एकदम काफी अच्छे से धुल गया है और लोगों को ये पता चल गया है कि यहाँ पर भी स्वतंत्रता के विषय में काम किया जा रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे जो पाठ है वो खत्म होता है Diary Ka Ek Panna। इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना। आई होप आपको मेरे पढ़ाने का तरीका और वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। So if you like the video and the explanation then please do like, share, comment and subscribe the channel. Thank you so much.